पद्मापूर खुली खदान बन करने की मजबूरिया या साजिश चालू खदान में कहा से आया क्लेरंस का मुद्दा कामगार संगठनने उठाये वेकुली के नियत पर सवाल वेकुली चंदरपुशेतर की पदमापूर उपनकास्ट कोईला खदान की फॉरेस्ट क्लेरंस के नाम पर बन करके इस अचानक फैसले से वेकुली करमचारी में हड़कम सा मच गया है आईए देखते हैं जब भी अभी खदान में 60-70 लाग टन कोईला मौजुद होने का दावा कामगार संगठ ने किया है पिछले कई वर्षों से यह खदान सुचारू रूप से चालू रहने के बाद अब अचानक यह फॉरेस्ट क्लेरंस का मुद्दा कैसे आया इस पर आश्यरे वेक्ते करते हु कामगार संगठ ना ने इस खदान को नीजी हातों में देने की साजिश बताया है पदमापूर खदान का नाम इतियास से मिटाने नहीं देंगे और लालपेट जैसे इसे नीजी हातों में नहीं जाने देने का द्रीड संकल्प करते हुए इंटक के कामगार नेता शंकर खत् कि पदमापूर खडान को पुना जल शुरू करने के लिए हर संब वे प्रयास करेंगे बतादे की शेत्रिय समन्वे समिती चंदरपूर शेत्र की बैठक साथ अप्रेल को शेत्रिय मुख्यले में आयजित की गई थी इस समय चंदरपूर शेत्र के मुख्य प्रबंदक तथा जेसे सी अध्यक्ष चंदरपूर शेत्र मुख्य शाबीर इनके अध्यक्षता में संपन हुई इस बैठक में सभी उपशेत्री प्रबंदक वरिष्ट अधिकारी और जेसे सी सद्यस्य खास तोर पर मौजुद थे इस बैठक में वेकुली प्रबंद ने बताया कि मोटा घाट नाला के डाइवर्शन का नक्षा प्राप्त हुआ किन्टू फॉरेस्ट क्लिरंस आज तक प्राप्त नहीं हुआ है एवं आगामी कितना समय लगेगा इसका निर्धारन नहीं किया जा सकता वर्तमान परिस्तितियों में पदमापूर खदान को चलाना संबो नहीं है अताहा खदान का उत्पादन कार्य बन किया जाना है एवं पदमापूर में उपलब्द जनशक्ति का स्तानांतरन भटाडी एवं दुरगापूर खुली खदानों में किया जाना प्रस्तावित है ऐसी चर्चा हुई बैटक में सभी जिसी सदोस्यों ने खदान बन करने पर आपत्ती जताई जल से जल पदमापूर खदान चालू करने हे तू गतिविदियों को पुरुण कर खदान को कमपणी द्वारा चलाने का अनुरोत जिसी सदोस्यों ने किया है। साती जनशक्ति को अन्यशेतर में ना भेज कर दुर्गापूर भटाडी खदानों में उपयोग के प्रबंदन के प्रस्ताव का स्वागत भी किया है। यहां के कामगारों को तकलीफ सहनी पड़ रही है। सुचर रूप से चररे खदान में बीच में क्लिरंस का मुद्दा कहां से आया कहीं इसे नीजी हातों में जाने की साजिश तो नहीं है। इस खदान की स्थिती कहीं लाल पेट जैसी तो नहीं करेंगे ऐसे कई सवाल वेकुली के प्रबंदन के बारे में उठ रहे हैं। उन्हें ने कामगारों को आश्वस्ते किया कि जल से जल पदमापूर खदान को पुना चालू करने के लिए प्रयास किये जाएंगे। बाइट शंकर खत्री हिंटक कामगार संगटन के नेता। चंद्रपूर से BCN News के लिए प्रविन बटकी की ये स्पेशल रिपोर्ट। मैं राष्ट्री कोईला खदान मद्दूर संग इंटक सचीव के नाते जिम्मेदारी से आपको बताना चाहता हूं कि अभी हम पदमापूर ओपन कास के टाइम ओफिस के पास तमाम सब सातियों के साथ खड़े हैं। बहुत दुख का दिन है कि पदमापूर का नाम चंदरपूर के इतियास से पुरा खत्म करने की साजिश के तहत यह सब हुआ है। कहने के लिए तो है कि हम लोगों को बहार नहीं जाने देंगे यहीं रखेंगे लेकिन इस खडान को बंद करने के लिए कौन जिम्मेदार है। क्या ये कामगार जिम्मेदार है कि अधिकारी जिम्मेदार है ये जिम्मेदारी किसकी है प्लैनिंग करने की प्लैनिंग करने की जिम्मेदारी है वेवस्थापन की और वेवस्थापन प्लैनिंग करता और कामगार काम करता है आज इस खदान में विगत 6 महने से हम लोग बातचीत हुई लेकिन मसला ऐसा आ गया है कि हमें खुद आश्चेरे हो रहा है कि चालू खदान में कहां से फॉरेस का तुमारा पेड़ दिखने लग गया और उसके क्लेरंस के लिए तुम अभी काम रुग गया है जबकि 60-70 लाग टन कोईला आज भी पदमापूर में मौज लेकिन यह जो हमारे हाथ में जो था आपने 2019 में क्यों इसके क्लेरंस के लिए बेजा उसके पहले क्यों क्लेरंस नहीं कराए आज खदान के बीचों बीच फॉरेस्ट आ जाता है और आप अचानक चारों यूनियन को बुला के कल आपने जेसी सी के माध्यम से मिटिंग चानि दिया कि क्या क्या होने वाला और क्या क्या नहीं होने वाला है सीनियर लोग जाएंगे दुरगापूर जूनियर जाएंगे बटाडी और वू的लों के ओ आवेदन देना पड़ेगा उसके और विश्तापित नहीं पड़ेगा एं तमाम सारी नहीं हुई है हमारे हाथ में वो मिनर्स दे दिया उन्होंने और कहा कि यह डिसीजन हो गया है आप देख लिजिए अब यह बताइए कि एक बड़ी संगटन को छोड़ कर यह मिटिंग होना और यह पॉलिसी मैटर पे डिसकुशन होना और निर्ने होना यह कहां तक सही है अग पर चारों यूनियन को बिठा के बात किया है